हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रोन्स के ऊपर। ड्रोन्स काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं। आपने अमेजॉन का ऐड भी देखा होगा जिसके अंदर वो कह रहे हैं कि हम आपके घर पे अब डिलीवरी Drone से करेंगे। ज़ोमैटो भी Drone से पिज़्ज़ा डिलीवर करने की बात कर रहा है। तो क्या ड्रोन्स उड़ाना India में legal है या इनलीगल है? काफ़ी सारे लोग इसको लेके कंफ्यूज हैं। काफ़ी सारे लोग इस समय ड्रोन्स परचेज कर रहे हैं क्योंकि ड्रोन्स एक फैशन बन चुका है। आज ये टॉयज़ के रूप में ड्रोन्स यूज़ में आ रहा है। तो आइए इस वीडियो में पता करते हैं कि ड्रोन्स को यूज़ करना legal है या इनलीगल है। अगर legal है तो क्या आपको लाइसेंस लेने की ज़रूरत है, कौन-कौन से लाइसेंस आपको लेने पड़ेंगे अगर आपको Drone उड़ाना है। तो आइए इस वीडियो को चालू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको चीज़ बता दूं, Drone नाइनटीन थर्टीज़ के अंदर बनाया गया था यूएस मिलिट्री के द्वारा। वहाँ पे ये यूज़ आता था टैब रखने में दुश्मनों के ऊपर। फिर धीरे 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 कॉमर्शियलाइज होता गया, दूसरी दूसरी कंट्रीज़ में फैलता गया। अब Drone इतने छोटे हो चुके हैं कि ढाई सौ ग्राम से लेके प-, पच्चीस किलो तक के आते हैं या डेढ़ सौ किलो तक के भी आते हैं। अब बात करते हैं यूएस की। यूएस के अंदर क्या सिनेरियो है? यूएस के अंदर ड्रोन्स को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, category A, category B, category C. जो ए कैटेगरी के Drone होते हैं उनको उड़ाने के लिए आपको कोई लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती है, इजीली आप उड़ा सकते हो। बी कैटेगरी के Drone थोड़े हैवी Drone होते हैं, उनको उड़ाने के लिए आपको लाइसेंस चाहिए होता है। और सी कैटेगरी के जो ड्रोन्स होते हैं यूएसए के अंदर, उनको उड़ाने के लिए आपको लाइसेंस भी चाहिए, प्लस एक ट्रेनिंग भी चाहिए और एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट भी चाहिए यूएसए के अंदर। तो यूएसए के अंदर काफ़ी well developed and clear law है Drone के ऊपर। दुबई के अंदर भी अगर आपको Drone उड़ाना है तो आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा। बाकायदा आपका टेस्ट होगा कि आप Drone कैसे उड़ाते हैं, कैसे आप उसको यूज़ करते हैं, उसके बाद ही आपको लाइसेंस इशू करा जाएगा। बिना लाइसेंस के दुबई के अंदर आप Drone नहीं उड़ा सकते, इस चीज़ को अच्छे से ध्यान रखना। अगर आप एक इंडियन हैं, दुबई घूमने जा रहे हैं, वहाँ पे जाकर Drone उड़ाते हैं तो प्लीज़ अपना लाइसेंस ले लीजिएगा, नहीं तो आप पे केस हो सकता है। अब India के सिनेरियो की बात करते हैं कि India में इसका क्या सिनेरियो है। देखिए, India में Drone बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं और ये माना जा रहा है कि दो हज़ार इक्कीस में Drone का मार्केट नाइन हंड्रेड मिलियन डॉलर्स का हो जाएगा, क्योंकि Drone अब दुकानों में भी यूज़ आ रहे हैं, घर में भी यूज़ आ रहे हैं, बच्चे भी इसको ऐसा टॉयज़ की तरह यूज़ कर रहे हैं। फोटोग्राफर्स आप मैरिज में देखते होंगे तो आपको Drone उड़ते हुए दिखते होंगे। तो हर जगह Drone का यूज़ बढ़ता जा रहा है बहुत तेज़ी से। तो इसलिए इंडियन मार्केट में बहुत तेज ग्रोथ है Drone की। इसको लेके दो हज़ार अठारह के अंदर एक रेगुलेशन भी पास करी गई, उसके चलते इन्होंने एक ऑनलाइन वेबसाइट भी तैयार करी जहां पे अगर आपको Drone उड़ाना है तो वहां पे जाके आपको पहले परमिशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे जिस दिन आपको Drone उड़ाना है हाथों हाथ आपको अप्लाई करना है, ईजिली आपको परमिशन वहाँ पे ऑटोमेटिक तरीके से मिल जाएगी। उस वेबसाइट का नाम मैं आपको बता देता हूँ। तो उस वेबसाइट का नाम है डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म। आप इस वेबसाइट पर जाइए, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, जहां से जाके आप Drone उड़ा सकते हो। प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है, फास्ट है। देखो, India में चार तरह के Drone को कैटेगराइज करा गया है। सबसे पहले नैनो, जो ढाई सौ ग्राम तक होते हैं, फिर उससे ऊपर आते हैं स्मॉल जो कि पच्चीस केजी तक होते हैं, फिर उससे ऊपर आते हैं मीडियम जो कि डेढ़ सौ केजी तक होते हैं, फिर आते हैं लार्ज Drone. अगर आपका नैनो Drone है जो कि ढाई सौ ग्राम का है तो उसको उड़ाने के लिए आपको कोई लाइसेंस नहीं चाहिए। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कोई भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में Drone नहीं उड़ाना है अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है या प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है।
Drone का यूज़ काफ़ी तेज़ी से India के अंदर बढ़ा है। कोविड नाइन्टीन में ऐसी जगहों पर drone को यूज़ लिया गया पुलिस द्वारा जहाँ पे पुलिस खुद नहीं जा सकती थी। वहाँ पे उन्होंने एक स्ट्रिक्टनेस बनाई रखी, उससे कैमरे से नज़र रखा और फिर अब देखा जा रहा है कि drone को मेडिसिन के अंदर भी यूज़ करा जा रहा है। मेडिसिन को सप्लाई करना, खून को सप्लाई करना, कहीं कई देशों के अंदर drone के जरिए ब्लड्स को सप्लाई करा जा रहा है। क्योंकि drone हवा में उड़ता है तो उसको गली मोहल्ले से होकर रोड से होकर ट्रैफिक में नहीं निकलना, वो सीधा एयर के थ्रू जाता है। एंड अगर छोटा मेडिसिन का पैकेट देना है या ब्लड का पैकेज ब्लड का पैकेट देना है तो ईजिली drone के थ्रू ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। तो ऑब्वियसली drone को देखा जाता है आने वाली बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। तो फ्रेंड्स, एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप बिना लाइसेंस के drone उड़ाते हो तो आपको दो साल तक की जेल हो सकती है और दस लाख तक का फाइन हो सकता है। तो प्लीज़ सारे रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करके, सारे रजिस्ट्रेशन लेके, लाइसेंस लेके फ्री drone उड़ाइए, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके जाइएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट करके जाइएगा जो आप भी आपको अच्छे थॉट्स लगे। And thanks for watching this video.